वेलकम अमर सर योटूब चैनल इस पर आप सबों का स्वाजत है आज रात नौ बजे अमर सर के साथ इस प्रोग्राम का ये ट्रेलर वीडियो है दरसल आज रात नौ बजे टाइम इन वर्क पर मैं जिस तरह का लाइब लेने वाला हूँ क्लर्क मेंस के और ये एक मेराथन क्लास होगा इंग्लिस हंदी दोनों में होगा मैं चाहता हूँ कि उस क्लास के बारे में आप समझें अगर आपने वो पूरा क्लास किया टाइम इन वर्क के टफ से टफ कुश्चन किसी भी एक्जाम के आप आसानी से बना पाएंगे इस वीडियो में मैं उसकी एक जलत दिखाता हूँ आप जानते हैं कि जो टाइम इन वर्क है वो यूनिट वॉक मिथड से भी बनता है फॉर्मूले से भी बनता है फ्रैक्शनल मिथड का जबरदस्त इस्थेमाल होता है अलग-अलग कंडिशन में अलग-अलग करीके यूज किये जाते हैं जैसे ये कुश्चन देखिए मैं डीटेल एक्स्प्लेइन करूँगा आज रात नौ बजे 8 men चौ में 20-ません तो If 8 men and 4 women started walking and after two days 4 men left and 4 new women joined then in how many more days will the walk be completed efficiency दे देने के कारण unit walk method से अच्छा कोई तरीका हुई नहीं सकता अगर one man, one woman की तुलना में devil efficient है तो women one unit per day तो man two unit per day sketch ऐसा sketch ऐसा total walk 8 into 2, 16 plus 4, 20 units per day and in 6 day 120 units total walk total walk देखिए 8 men और 4 women two days work करते है तो 8 into 2, 16 plus 4, 20 units per day in 2 days 40 units out of 120 तो 80 बचा 4 men leave कर गए तो 4 बचे 4 women आ गई तो 8 होगे 4 into 2, 8 and 8 देखिए 4 into 2, 8 and 8 16 units per day तो भई 80 units in how many days 5 days unit walk method का ये जबरदस्त इस्तेमाल है देखिए ये SBI Clark Bains 2016 का memory best है सारे memory best questions, सारे expected questions इस class में discuss किये जाएंगे इसी तरह से देखिए ऐसा question जहां formula का भी इस्तेमाल होता है एक तरफ unit walk method दिखाया जया दूसरी तरफ दूसरी तरफ formula का इस्तेमाल A and B 12 days A alone in 20 days X into Y by Y minus X 12 into 20 by 8 यानि 5 into 6 30 days 30 days कैसे? ऐसे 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 30 days अब अकर B 30 days में कर सकता है efficiency हाफ हो जाया है time double लगेगा यानि 60 days में walk करेगा अब 60 और अब ये 20 तो दोनों मिलके X into Y by X plus Y यानि 15 days अगर formula का इस्तेमाल किया जाए अगर unit walk method का इस्तेमाल किया जाए 12 days में दोनों 20 days में अकिला हम LCM ले लेते हैं 60 unit walk है 12 5 जाब ले 23 जाब ले यानि rest walk भी करता है 2 unit per day efficiency half हो जाए per day half walk करे तो 1 unit per day तो A and B now 3 plus 1 4 units per day 60 units in how many days ऐसे ठेर सारे questions का marathon class आज रात 9 बजे होने वाला है तैयार हो जाए किसी भी exam के किसी भी questions को आप असानी से solve करेंगे तो मिलते हैं आज रात 9 बजे